नमस्कार साथियों, मैं ऋतिक रोशन स्वागत करता हूं आप सबका अपने channel at the rate PRAGYA_TIMES में। और मैं आज एक खास मुद्दे को लेकर के आप सबके बीच में लाइव हूं और मैं बताना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश के एक व्यक्ति जिनका नाम Mukhtar ansari है, यह नाम बिल्कुल चर्चित नाम है और इस नाम को पूरे gazipur से लेकर के mau तक और यूं तो कहें कि आज के समय में पूरे उत्तर प्रदेश के लोग, उत्तर प्रदेश के बाहर के भी लोग इस नाम को जरूर सुने होंगे और जाने होंगे। इस समय जो है कि Mukhtar ansari एक अपराधी के तौर पे उन्हें देखा जा रहा है। वो उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में एक मामला को लेकर के जेल में हैं। चार साल की उन्हें सज़ा सुनाई गई है और वह सज़ा दिन प्रतिदिन लंबी भी होती जा रही है। परंतु इस बांदा जिले से रिलेटेड एक वहां से निकल करके खबर सामने आई है, जो कि बताया जा रहा है कि Mukhtar ansari ने अपने सुरक्षा को लेकर के सरकार से गुहार लगाई है। उन्होंने आवेदन किया है सरकार को कि इस जेल में जो है कि मेरी हत्या हो सकती है और सरकार मुझे सुरक्षा जो है कि मुहैया कराए। आप देख पा रहे होंगे कि उत्तर प्रदेश में लगातार कई सारे अपराधी जिनका जो है कि कई सारे केसों से तमाम जो है कि पहले के मामले रहे हैं, जिनके अंतर्गत वहाँ के अपराधियों का हत्या कर दिया जाता है। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए कहीं ना कहीं Mukhtar ansari के अंदर भी एक डर का माहौल बन चुका है और उन्होंने ऐसा सरकार से निवेदन किया है कि मुझे सुरक्षा मुहैया कराया जाए। और इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए उनके जो बांदा जिले के जिस जेल में उन्हें रखा गया है उसके आसपास के बैरक को खाली कर दिया गया है। आप सब मेरे पीछे देख रहे होंगे। और उस पूरे आसपास के बैरक को खाली करने के बाद जो है कि वहाँ सीसीटीवी कैमरे की निगरानी लगा दी है। लगभग सौ से ज़्यादा सीसीटीवी कैमरे लगाए जा चुके हैं और तमाम इन सभी चीज़ों के वजह से तमाम वहाँ जो पुलिसकर्मी जो उनके नज़दीक में रहते हैं उनकी अदला बदली कर दी कर दी जाती है, इसलिए कि किसी से जो है कि उन उनसे खास लगाव ना होने पाए। और जो लखनऊ में बैठे पदाधिकारी हैं प्रशासनिक लेवल के, वो तमाम पदाधिकारी डायरेक्ट बांदा जिले के उस जेल में लगातार बातचीत करते रहते हैं। और कहीं भी कोई भी अगर खलबली होती है तो सबसे पहले बांदा उस जेल में संपर्क किया जाता है और वहां के सुरक्षा को काफ़ी कड़ी निगरानी से देखा जा रहा है। और यहीं पर हम ये भी बता देना चाहते हैं कि उस जो वहाँ कैमरे लगे हुए हैं, लगभग सौ की संख्या में कैमरे लगे हुए हैं और डायरेक्ट उनकी निगरानी की जा रही है। और निगरानी करने के तत्पश्चात अगर उनसे कोई मिलने के लिए आता है तो उसकी भी पूरी तरह से कई बार, चार पांच बार जांच की जाती है। चार पांच बार जांच करने के बाद ही उनसे मिलने दिया जाता है। तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए आ, सरकार काफ़ी मुस्तैद है, लेकिन फिर भी आ, आ, जो है कि Mukhtar ansari जी ने इस चीज़ को लेकर के, अपने सुरक्षा को लेकर के उन्होंने सरकार से गुहार लगाई है। उन्हें संदेह है कहीं ना कहीं, तो कहीं ना कहीं ये उत्तर प्रदेश पुलिस की फेलवर होगी, उत्तर प्रदेश प्रशासन की फेलवर होगी, तभी कहीं ना कहीं उन्हें अपने जान को लेकर के ऐसा दिक्कत सामने आया है। और तमाम इन खबरों को आप सब देखते रहने के लिए PRAGYA_TIMES चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।